नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 3 जनवरी 2022 और स्वागत है आपका एडिटोरियल डिस्कशन में। आज चार इश्यूज हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम आर्टिकल डिस्कस करेंगे आज। पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी कमेटी ने पाकिस्तान की पहली नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी को अप्रूवल दिया है, तो इसके क्या मायने हैं, इंडिया से ये कैसे रिलेटेड है। दूसरा आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना से संबंधित। तीसरा आर्टिकल 2021 में इंडिया की फॉरेन पॉलिसी कैसे रही, डिटेल से एनालाइज करेंगे इस तीसरे आर्टिकल में। चौथा आर्टिकल जीएसटी से संबंधित है। कोट है आज का एली खामारोव का। पुवर्टी देखो एक ऐसी पनिशमेंट है उस क्राइम के लिए जो कभी उसने गरीब पर्सन ने घटित किया ही नहीं है। मतलब कि अगर कोई गरीब व्यक्ति है तो उसे देखो ऐसे क्राइम की सज़ा मिल रही है जो उसने कमिट नहीं किया है। ये कोट पुवर्टी से संबंधित जब आपको कुछ लिखना हो तब आप इस्तेमाल कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। First important article India Pakistan relations से संबंधित है। आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। क्या कंटेस्ट है? देखो, पाकिस्तान में हाल ही में पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की छत्तीसवीं मीटिंग ऑर्गेनाइज हुई और इस मीटिंग में ना पाकिस्तान की पहली पाकिस्तान की पहली नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी को अप्रूवल मिला। यानी अभी तक पाकिस्तान ने कभी कोई नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी नहीं बनाई थी, तो पहली बार ऐसा हुआ कि पाकिस्तान की पहली नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी को अप्रूवल मिला। पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग में ये जो इनकी पॉलिसी है ना, ये देखो पाँच साल तक वैलिड रहेगी 2022 से लेकर 2026 के बीच में। इस पॉलिसी के ऑब्जेक्टिव में बोला गया है पाकिस्तान के हर एक नागरिक को safety, security and dignity provide करना। इस पॉलिसी में इकोनॉमिक सिक्योरिटी को सेंटर में रखा गया है। देखो, कई बार आपके जहन में आता होगा कि सिक्योरिटी का मतलब सिर्फ वायलेंस और डिफेंस इन सब चीज़ों से है। नहीं, सिक्योरिटी देखो हर एक डायमेंशन में होती है। जैसे पॉलिटिकल सिक्योरिटी, मतलब डेमोक्रेसी मेंटेन रहेगी, सबको वोट, जो एलिजिबल एज है सबको वोट देने का अधिकार रहेगा, इलेक्शन लड़ने का अधिकार रहेगा, ये पॉलिटिकल सिक्योरिटी है। ह्यूमन सिक्योरिटी, जैसे ह्यूमन राइट्स का वायलेशन ना हो। इकोनॉमिक सिक्योरिटी, हर एक के पास कम से कम इतना पैसा तो जरूर होना चाहिए वो अपनी जीवन याचिका आसानी से चला सकें। तो ये सब एग्जाम्पल्स देने का मकसद ये है कि सिक्योरिटी का मतलब सिर्फ पीस, वायलेंस, डिफेंस इन सब चीज़ों से नहीं होता। सिक्योरिटी की काफ़ी सारी डायमेंशंस होती हैं। तो पाकिस्तान ने ना अपनी पहली नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी में इकोनॉमिक सिक्योरिटी को सेंटर में रखा है और इकोनॉमिक एंड मिलिट्री मैटर्स के अलावा और काफ़ी सारे इश्यूज को भी तवज्जो दी है, जैसे foreign policy, terrorism, water security, demographics. Pakistan के प्रधानमंत्री इमरान ने इमरान खान ने कहा कि ये ऐतिहासिक मूवमेंट है जब पाकिस्तान ने अपनी पहली नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी को अप्रूवल दिया। देखो यहाँ पर ना एक चीज़ आपको बताना ज़रूरी है, ये जो नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी को अप्रूवल मिला है ना, ये पाकिस्तान की सरकार ने अप्रूवल दिया है, जबकि आपको तो पता है पाकिस्तान में चलती किसकी है, आर्मी की।
तो क्वेश्चन ये उठता है, क्या आर्मी की सहमति है इस पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी पर जिसको अप्रूवल मिला है? क्योंकि अभी तक तो देखो सिर्फ ये खबर सामने आई है कि अप्रूवल मिला है, पब्लिक डोमेन में इस नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी को रिलीज नहीं किया गया है। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री ने कहा कि कुछ ही दिनों में हम इसका पब्लिक वर्जन भी रिलीज करेंगे। पाकिस्तान के जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं मोईद डब्ल्यू यूनुस यूसुफ, इन्होंने कहा कि हम सात से लेकर दस दिनों के बीच में नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी को रिलीज करेंगे पब्लिक डोमेन में। लेकिन देखो कितने दिनों में ये पब्लिक डोमेन में रिलीज होगी वो इस बात पे डिपेंड करता है कि आर्मी और पाकिस्तान की सरकार क्या सेम पेज पर है इस नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी को लेके। अगर देखो डिफरेंसेस है ना, तो फिर आने वाले दिनों में बहुत जल्द नियर फ्यूचर में ये जो नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी है ये पब्लिक डोमेन में नहीं आने वाली है, क्योंकि आर्मी बोलेगी कि भैया हमें डिफेंड करना है पाकिस्तान को, तो ये जो आपकी नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी है ना इसको हम नहीं मानते। इसके बाद राइटर बोलते हैं चलो एक पल के लिए हमने ये मान भी लिया कि पाकिस्तान की जो आर्मी है ना वो भी सहमत है पाकिस्तान की इस नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी से, लेकिन अब क्वेश्चन ये उठता है क्या पाकिस्तान का ट्रांसफॉर्मेशन होगा? पाकिस्तान देखो अभी एक हार्ड मिलिट्री सिक्योरिटी स्टेट है। इसका मतलब ये है पाकिस्तान में जो भी रेवेन्यू जनरेट होता है ना उसका पहला, उस पर पहला हक पाकिस्तान की मिलिट्री का होता है, बाद में वो रेवेन्यू यूटिलाइज होता है बाकी इंस्टीट्यूशंस के लिए, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने के लिए या फिर जो भी आवश्यकता है उन चीज़ों के लिए। एक फेमस कहावत भी आपने सुनी होगी, वैसे तो देखो देशों की मिलिट्री होती है, जैसे इंडिया की मिलिट्री है, लेकिन पाकिस्तान में मिलिट्री का स्टेट है, यानी मिलिट्री का देश है। पाकिस्तान की जो मिलिट्री है ना, आज़ादी से लेके अभी तक लोगों को ये कन्विंस करवाते आई है कि हमारे लिए रिसोर्सेज की आवश्यकता है पाकिस्तान को डिफेंड करने के लिए। सबसे ज़्यादा तो नाम लिया जाता है इंडिया का। इंडिया जैसे दुश्मनों से पाकिस्तान को प्रोटेक्ट करने के लिए देश के रेवेन्यू पर पहला हक पाकिस्तान की मिलिट्री का है। और पाकिस्तान की जो मिलिट्री है ना वो उन रिसोर्सेज का यूज़ करती है बहुत बार अपने ऑफिसर्स को प्रिविलेजेस प्रोवाइड करने के लिए। आपने भी सुना होगा पाकिस्तान की आर्मी ने वहाँ पे काफ़ी सारे मॉल खोल रखे हैं, बहुत सारी ज़मीनें ले रखी हैं पाकिस्तान के ऑफिसर्स ने। तो क्या पाकिस्तान अब इस हार्ड मिलिट्री सिक्योरिटी स्टेट से ट्रांसफॉर्म होगा ऐसे स्टेट में जहाँ पर मिलिट्री भी बाकी इंस्टीट्यूशंस की तरह पाकिस्तान के स्टेट से रेवेन्यू मांगेगी कि आप हमें पैसा दीजिए? जैसे हमारे देश में होता है ना, हमारे देश में आर्मी कहती है कि आप ज़्यादा एलोकेट कीजिए, नेवी कहती है हमें ज़्यादा पैसों की जरूरत है, तो सरकार अपने हिसाब से फिर पैसे एलोकेट करती है। लेकिन पाकिस्तान में ऐसा नहीं होता। तो क्या पाकिस्तान इंडिया जैसी सिचुएशन में आएगा?
इसकी संभावना तो देखो काफ़ी कम दिखाई देती है। राइटर विवेक काटजू 40 साल पुरानी एक घटना का ज़िक्र करते हैं। वो कहते हैं, जब जियाउल हक प्रेसिडेंट थे ना तो एक पाकिस्तानी सिटीजन से मेरी बात हुई और उन्होंने मुझे कहा था कि पाकिस्तान में आर्मी ना सब कुछ कंट्रोल करती है डिफेंस के नाम पर, लेकिन एक्चुअल में वो डिफेंस करती है खुद का ही, यानी खुद के लिए ही वो सब कुछ कंट्रोल करती है, लेकिन डर दिखाती है इंडिया का और बाकी दुश्मन देशों का। राइटर कहते हैं, उस पर्सन की ना बात जो है ना आज भी वैलिड है। हालाँकि उसने ये बात 40 साल पहले बोली थी, लेकिन वो बात आज भी वैलिड है। अगर वास्तव में नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी पाकिस्तान की चेंज लाने के लिए होती ना तो पहला स्टेप ये लिया जाता इस नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी में कि पाकिस्तान की मिलिट्री के द्वारा जो भी एक्सपेंडिचर किया जाता है उसमें एक ट्रांसपेरेंसी लेके आना कि पाकिस्तान की मिलिट्री कहाँ कहाँ पर पैसा खर्च कर रही है। लेकिन पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी में ऐसा कोई स्टेप नहीं लिया गया है। और देखो, इसी नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी के कंटेक्स्ट में पाकिस्तान को एक क्वेश्चन अपने आप से यह पूछना चाहिए, क्या वो इंडिया से रिलेशन से इंप्रूव किए बिना पाकिस्तान के लोगों के लिए ह्यूमन सिक्योरिटी अचीव कर सकता है? क्या इंडिया से रिलेशन से इंप्रूव किए बिना पाकिस्तान ग्रोथ और नॉर्मलसी के रास्ते पर आगे बढ़ सकता है? देखो, जब से पाकिस्तान अलग हुआ है ना इंडिया से 1947 में, जिस आधार पर पाकिस्तान की डिमांड की गई थी वो आधार क्या था? टू नेशन थ्योरी। मुस्लिम्स के लिए अलग से देश होना चाहिए, हिंदुओं के लिए अलग से देश होना चाहिए। हालाँकि इंडियन नेशनल कांग्रेस ने उस समय इस थ्योरी को नहीं माना था, लेकिन बावजूद इसके पाकिस्तान का निर्माण हुआ। अब देखो, पाकिस्तान को मुस्लिम्स के नाम पर अलग से देश मिला तो ये दिखाना तो पड़ेगा ना कि हमारी जो आइडेंटिटी है वो अलग है। वास्तव में पाकिस्तान की आइडेंटिटी इंडिया से अलग है नहीं। आप इतिहास पढ़ते हो, हमारी आइडेंटिटी सेम है। इवन ब्रिटिश काल में भी भगत सिंह और जितने भी हमारे फ्रीडम फाइटर्स थे, वो उन्होंने लाहौर पे दूसरी जगहों पर ऑपरेशंस कैरी आउट किए। और भी पीछे जाइए मेडिवल ईरा में, एंशिएंट ईरा में, इवन इंडस वैली सिविलाइजेशन में हमारी आइडेंटिटी सेम है। लेकिन अब पाकिस्तान का निर्माण हो गया मुस्लिम्स के लिए अलग देश के नाम पर, तो उनको दिखाना पड़ता है ना कि हमारी आइडेंटिटी इंडिया से अलग है। तो वो आप देखो अपने मिसाइल्स का नाम कैसे रखते हैं, गोरी, गजनी, जबकि वो इस धरती के है ही नहीं, वो पाकिस्तान के नहीं है। वो या तो सेंट्रल एशिया से आए या फिर वेस्ट एशिया से आए, लेकिन फिर भी पाकिस्तान अपनी ना आइडेंटिटी इंडिया से अलग दिखाने के लिए कुछ ना कुछ अलग करता रहता है। और इसी से उपज के आती है इंडिया के लिए नफरत।
अपने लिए पाकिस्तान जो आइडेंटिटी की तलाश कर रहा है ना पिछले 75 ईयर्स से, इसी के चलते पाकिस्तान कश्मीर को सपोर्ट प्रोवाइड करता है। पाकिस्तान को लगता है कश्मीर अगर इंडिया से अलग हो गया तो उनकी बात सही साबित होगी, टू नेशन थ्योरी वाली कि देखो मुस्लिम्स सिर्फ अलग से देश में रह सकते हैं, मुस्लिम्स इंडिया के साथ नहीं रह सकते। और इंडिया के लिए ये सेकुलरिज्म का टेस्ट है, जो इंडियन नेशनल कांग्रेस ने उस समय भी कहा था कि हम इंडिया का निर्माण धर्म के नाम पे नहीं कर रहे हैं। लेकिन देखो इंडिया के खिलाफ ये जो हॉस्टिलिटी है ना, इसकी वजह से पाकिस्तान रैशनल पॉलिसीज को इंडिया के अगेंस्ट नहीं एडोप्ट कर पा रहा है। इवन ऐसी ऐसी पॉलिसीज पाकिस्तान अपनाता है जो उसके नेशनल इंटरेस्ट में नहीं होती हैं। आप ये एग्जांपल लीजिए, 5 अगस्त 2019 को जब हमारे देश में जम्मू एंड कश्मीर का स्पेशल स्टेटस रिवोक किया गया, तो उसके बाद पाकिस्तान ने ये स्टैंड ले लिया कि जब तक इंडिया में स्पेशल स्टेटस जम्मू एंड कश्मीर का वापस नहीं लाया जाएगा तब तक हम इंडिया के साथ व्यापार नहीं करेंगे। जबकि देखो इंडिया के साथ व्यापार करने में पाकिस्तान को फायदा होता है, पाकिस्तान के ट्रेडर्स को फायदा होता है, पाकिस्तान के लोगों को फायदा होता है। लेकिन वही बात इंडिया के खिलाफ नफरत के चलते पाकिस्तान नेशनल इंटरेस्ट में डिसीजन नहीं लेता है। जैसे देखो इंडिया है, बेशक आप कुछ भी बोलिए, इंडिया चाइना के साथ एंगेज कर रहा है अभी भी, हालाँकि बॉर्डर पर डिस्प्यूट है लेकिन एंगेजमेंट नहीं छोड़ा गया है। आगे आर्टिकल आएगा भी फॉरेन पॉलिसी से संबंधित आज की ही डिस्कशन में, लेकिन पाकिस्तान इस प्रकार से रैशनल डिसीजन नहीं लेता है। एक और एग्जांपल देखिए, देखो जिस प्रकार से पाकिस्तान इंडिया के खिलाफ प्रोक्सी वार में कश्मीर में आतंकवाद का यूज करता है, किसके नाम पर? इस्लाम के नाम पर। यानी पाकिस्तान में जो यूथ हैं उनको इस्लाम के नाम पे उनका माइंड वॉश किया जाता है और भेज दिया जाता है इंडिया में लड़ाई करने के लिए। लेकिन पॉलिटिकल पर्पजेज के लिए इस्लाम का यूज करना, ये जो पाकिस्तान की रणनीति है ना, आज पाकिस्तान को ही खा रही है। आप देखिए पाकिस्तान में आज के समय में कितने ज़्यादा इस्लामिक सेक्ट्स बन गए हैं और कितने सारे ऐसे ग्रुप्स हैं, जैसे टीटीपी देखिए, तहरीक तालिबान, जो धर्म के नाम पर पाकिस्तान स्टेट के अगेंस्ट लड़ रही है। आप तहरीक लब्बैक देखिए, जिन्होंने पाकिस्तान की सड़कों पर प्रोटेस्ट किया इस मांग के चलते कि फ्रेंच एम्बेसडर को पाकिस्तान से निकाला जाए। यानी सिर्फ और सिर्फ इंडियन ऑब्सेशन के लिए, इंडियन ऑब्सेशन के चलते पाकिस्तान ने यह रणनीति अपनाई कि इस्लाम का यूज करना इंडिया के अगेंस्ट है। अब वही रणनीति पाकिस्तान को नुकसान पहुँचा रही है। इस इशू से संबंधित देखो हमने एक अलग से डिस्कशन भी की थी कि पाकिस्तान की सोसाइटी इतनी ज़्यादा रेडिकलाइज्ड क्यों है। ये जो वीडियो है ना दूसरे चैनल पे है, सुमित रेवरी वाले चैनल पे है, आपको टाइम मिले तो ये वीडियो जरूर देखिएगा, इसमें काफ़ी अच्छे पॉइंट्स मिलेंगे पाकिस्तान में सोसाइटी की रेडिकलाइजेशन से संबंधित। लास्ट में आर्टिकल में ये कहा जाता है देखो, इंडिया के साथ रिलेशंस अच्छे ना मेंटेन करके पाकिस्तान ने अपने दूसरे नेबरिंग पार्टनर्स का रुख किया, जिसमें से सबसे इंपॉर्टेंट है चाइना। काफ़ी समय से पाकिस्तान चाइना पर डिपेंडेंट है अपने डिफेंस और मिलिट्री मैटर्स के लिए, लेकिन पिछले कुछ सालों में पाकिस्तान को यह लगने लगा है चाइना हमारी मदद करेगा इकोनॉमी को भी ट्रांसफॉर्म करने में। उस वजह से चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर को काफ़ी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा पाकिस्तान तवज्जो देता है। इस प्रोजेक्ट के तहत connectivity, port development, power production, दूसरी इन्वेस्टमेंट की जा रही हैं। राइटर का व्यू ये है, देखो आप कितना भी सोचिए कितना भी बोलिए, ये सब चीज़ें जो हैं इंडिया को रिप्लेस नहीं कर सकती। इंडिया आपका बड़ा नेबरिंग कंट्री है और इंडिया को इग्नोर करके आप ग्रोथ के रास्ते पर नहीं चल सकते। फिर लास्ट में तो एक एनेक्डोट का जिक्र किया जाता है। 25 साल पहले चाइना के राष्ट्रपति जियांग जेमिन पाकिस्तान की यात्रा पर आए थे और पाकिस्तान सीनेट को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा था, कुछ समय के लिए आप डिस्प्यूट्स को छोड़ दीजिए और डिस्प्यूट्स का इंपैक्ट नहीं पड़ना चाहिए इंटरस्टेट टाइज पर। लेकिन ये अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान ने अपने मित्र देश के प्रेसिडेंट की बात नहीं मानी और पाकिस्तान इंडिया के साथ डिस्प्यूट्स छोड़ने को तैयार नहीं है। पाकिस्तान हमेशा से काफ़ी समय से टेररिज्म प्रमोट करता आया है और अभी भी कर रहा है, लेकिन पाकिस्तान को ये समझने की आवश्यकता है कि वो खुद का ही नुकसान कर रहा है इसकी वजह से। और नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी को अगर पाकिस्तान सफल बनाना चाहता है तो इंडिया के खिलाफ हॉस्टिलिटी छोड़नी होगी और इंडिया के साथ रिलेशंस अच्छे मेंटेन करने होंगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना से संबंधित है। आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। क्या कंटेस्ट है? देखो, 1 जनवरी 2017 को प्रधानमंत्री मोदी ने एक स्कीम लॉन्च की थी, प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना। इस स्कीम के तहत जो एलिजिबल बेनिफिशरीज हैं ना, जैसे प्रेग्नेंट वुमेन या फिर दूध पिलाती मदर्स, उनको देखो पाँच हज़ार का कैश इंसेंटिव दिया जाता है एक साल में तीन इंस्टॉलमेंट्स के तौर पर। जैसे देखो कोई प्रेग्नेंट वुमन है, वो जाती है चेकअप के लिए रेगुलर टाइम पर, तो पहली इंस्टॉलमेंट मिल जाएगी। बच्चे के जन्म के बाद जैसे अगली इंस्टॉलमेंट मिल जाएगी, बच्चे को टीका लगवाया जाता है तो नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट मिल जाएगी। मतलब टोटल एक बच्चे के जन्म पर पाँच हज़ार रुपये का कैश इंसेंटिव दिया जाता है, प्रोवाइडेड प्रेग्नेंट वुमेन जो है वो कुछ कंडीशंस को फुलफिल करे, जैसे अपना रेगुलर चेकअप करवाना और बच्चे के जन्म के बाद वैक्सीनेशन, ये सब चीज़ें। मतलब एग्जैक्ट कंडीशंस क्या है वो तो आप चेक कर सकते हो, लेकिन एसेंस आप समझ गए होंगे। मकसद इस स्कीम को लॉन्च करने का ये था, एक तो सेफ डिलीवरी इंश्योर करवाना कि महिलाएँ जो हैं वो इंस्टीट्यूशंस में जाकर ही, जैसे हॉस्पिटल्स, वहाँ पर ही बच्चे को जन्म दें। मदर और बच्चे की हेल्थ सुनिश्चित करना। अब इंस्टीट्यूशन में जाके डिलीवरी अगर होगी तो बेहतर ढंग से बच्चे और मदर की हेल्थ जो है वो इंश्योर की जा सकती है। दूसरा देखो, बहुत बार जो गरीब महिलाएँ होती हैं ना, वो प्रेग्नेंट होने के बावजूद काम करती रहती हैं, क्योंकि जीवन याचिका चलाना मुश्किल होता है गरीबी के कारण, तो वो प्रेगनेंसी के बावजूद काम करती रहती हैं। तो इस स्कीम को लॉन्च करने का एक मकसद ये भी था कि उनका जो वेजेस लॉस हुआ है ना प्रेगनेंसी के कारण, उसको कंपनसेट सरकार करे और वो अपनी सेहत का ख्याल रखें। तो ये तो हमने एसेंस की बात की, स्कीम है क्या। अब राइटर कहते हैं देखो इस स्कीम का ना इंप्लीमेंटेशन अच्छे ढंग से नहीं हो रहा है। पहली बात तो कवरेज कम है, जितना कवरेज होना चाहिए उसका सिर्फ 40% कवरेज हो रहा है। बहुत सारा डेटा है, इतना डेटा आपको याद रखने की आवश्यकता नहीं है, आंसर्स में मतलब लिखने के लिए इतना आपको याद होगा भी नहीं, एकदम बारीक से डेटा दे रखा है कितना एलिजिबल महिलाएं 2017-18 में थी, 128.7 लाख। तो आप सिर्फ इतना याद रखिए कि कवरेज पूरा नहीं है, सिर्फ 40% कवरेज है और 60% महिलाएं जो हैं वो तो एक्सक्लूड हो गई हैं इस स्कीम का लाभ लेने से। अब दूसरी दिक्कत यह है एलोकेशन भी कम हो रहा है। इवन जो एलिजिबल महिलाएं हैं ना उनको भी तीनों इंस्टॉलमेंट्स नहीं मिल पाती हैं। क्यों? क्योंकि सरकार ने कम पैसे एलोकेट किए हैं इस स्कीम की इंप्लीमेंटेशन के लिए। तीसरी दिक्कत यह है, एक अलग से स्कीम सरकार ने लॉन्च की समर्थ्यम, जिसके अंदर कई सारी स्कीम्स को मर्ज कर दिया, जैसे एक तो यही जिसकी हम बात कर रहे हैं प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना, उसके साथ साथ बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, महिला शक्ति केंद्र, जेंडर बजटिंग, रिसर्च ट्रेनिंग, इन सभी स्कीम्स को एक बड़ी स्कीम में मर्ज कर दिया गया जिसका नाम है समर्थ्या। लेकिन इस बड़ी स्कीम के लिए एलोकेशन सरकार ने उतना ही रखा जितना कि था प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना। कम से कम भैया आप दूसरी स्कीम्स को मर्ज कर रहे हो एक बड़ी स्कीम में, एलोकेशन तो आप ज्यादा कीजिए फंड्स का, लेकिन नहीं। इसके बाद राइटर बोलते हैं जबकि देखो स्टेट लेवल पे जब इस प्रकार की स्कीम्स है ना उनका अच्छा इंप्लीमेंटेशन हो रहा है। जैसे तेलंगाना में है मैटरनिटी इंटाइटलमेंट स्कीम, इस स्कीम के अंतर्गत नाम जो प्रेग्नेंट वुमन होती हैं उनको केसीआर किट दी जाती है। केसीआर किट में बहुत सारी चीजें होती हैं जैसे baby oil, soaps, mosquito nets, dresses. और डॉक्टर मुतुलता स्वामी रेड्डी नहीं sorry sorry doctor Muthulakshmi Reddy maternity benefit scheme, इस स्कीम में कवरेज भी ज़्यादा है जो तेलंगाना में है और मैटरनिटी बेनिफिट भी ज़्यादा है, यानी पैसे भी ज़्यादा मिलते हैं और कवरेज भी ज़्यादा है, ज़्यादा महिलाएं को लाभ मिलता है इस स्कीम का। उड़ीसा की अलग से स्कीम है ममता स्कीम, इस स्कीम में ना दो चाइल्ड बर्थ पर स्कीम का लाभ ले सकती हैं महिलाएं, जबकि सेंट्रल गवर्नमेंट की जो स्कीम है ना उसमें सिर्फ पहले बच्चे के जन्म पे स्कीम का लाभ ले सकती हैं महिलाएं। तो स्टेट लेवल पे जो स्कीम्स इंप्लीमेंट हो रही है ना ज़्यादा बेहतर ढंग से इंप्लीमेंट हो रही है, उनका कवरेज भी ज़्यादा है, बढ़ोतरी है बेनिफिशरीज में। जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट की जो स्कीम है उसमें बेनिफिशरीज की संख्या ड्रॉप हुई है 52%, जबकि उड़ीसा में जो स्कीम है उसमें बेनिफिशरीज की जो संख्या है 57% इंक्रीज हुई है।
तो लास्ट में अब राइटर के द्वारा बोला जाता है, आप सुधार कीजिए। सुधार कैसे कीजिए? सबसे पहले तो आपकी जो ये स्कीम है ना, पहले बच्चे जन्म के बजाय दो बच्चों के जन्म तक लागू होनी चाहिए। यानी दूसरे बच्चे पे भी महिलाएँ इस स्कीम का लाभ उठा सकें, ऐसा प्रोविज़न आप कीजिए। दूसरा, पैसे ज़्यादा दीजिए। देखो, मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट 1967 के तहत महिलाओं को ना मदर बनने पर कितने हफ्तों की छुट्टी मिलती है? 12 हफ्तों की मैटरनिटी लीव मिलती है। तो 12 हफ्तों का आप वेज कंपनसेशन कीजिए ना। 12 हफ्तों का वेज कंपनसेशन कितना होगा? पंद्रह हजार होगा। इसके बाद लास्ट में आर्टिकल में यह भी बोला जाता है, जो भी देखो इंप्लीमेंटेशन गैप्स हैं उनको आप पूरा कीजिए और इसके साथ साथ ज़्यादा से ज़्यादा अवेयरनेस भी फैलाइए कि ताकि ज़्यादा से ज़्यादा महिलाएँ जो हैं वो इस स्कीम का लाभ ले सकें। अभी ना इंप्लीमेंटेशन में इसलिए भी दिक्कत आती है, जो अथॉरिटीज़ है ना काफ़ी सारे डॉक्यूमेंट्स मांग लेती हैं। जैसे आप mother and child protection card लेके आइए, हस्बैंड का आधार कार्ड लेके आइए, बैंक पासबुक रजिस्ट्रेशन, पता नहीं क्या क्या, मतलब बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स मांग लिए जाते हैं। तो महिलाएँ को दिक्कत होती है स्कीम का लाभ लेने से। तो आप इंप्लीमेंटेशन बिल्कुल आसान कर दीजिए इस स्कीम का, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जो प्रेग्नेंट वुमन है ना वो इस स्कीम का लाभ ले स्कीम। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया, चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल इंडिया की फॉरेन पॉलिसी से संबंधित है। आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो, इस आर्टिकल में ना एनालाइज किया जाता है कि 2021 में इंडिया की फॉरेन पॉलिसी कैसे रही। 2021 में ना इंडिया की फॉरेन पॉलिसी में एक मेजर बदलाव ये देखने को मिला, पहले हम दूसरे देशों के साथ या फिर ग्रुप्स के साथ सिलेक्टिवली एंगेज किया करते थे, यानी किसी किसी के साथ एंगेज किया करते थे, किसी के साथ नहीं किया करते थे। लेकिन 2021 में हमारी फॉरेन पॉलिसी इस प्रकार से रही, हमने यूनिवर्सल एंगेजमेंट सीखा। आगे आगे आर्टिकल में आएगा भी, जो पहले आर्टिकल में मैं आपको बोल रहा था कि चाइना के साथ खराब रिश्तों के बावजूद चाइना के साथ हमने एंगेजमेंट नहीं छोड़ा। यूएसए के साथ अच्छे रिश्तों के बावजूद हमने रशिया के साथ अपने रिश्ते नहीं तोड़े। यूएसए के कार्सा एक्ट के बावजूद हम रशिया से S four hundred missile defence system purchase कर रहे हैं। तो यूनिवर्सल एंगेजमेंट की आर्ट हमने सीख ली है, जिसका रिफ्लेक्शन देखने को मिला 2021 में इंडिया की फॉरेन पॉलिसी में। वैसे देखो, फॉरेन पॉलिसी के लिहाज से 2021 का जो साल है ना, काफ़ी ज़्यादा उथल-पुथल रहा। कोविड नाइन्टीन की महामारी के बावजूद हमारे जो विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर, उन्होंने देखो बहुत ज़्यादा ट्रैवल किया, दूसरे देशों में जाके उन्होंने ग्राउंड लेवल पर दूसरे देशों के फॉरेन मिनिस्टर्स के साथ, दूसरे प्रीमियर्स के साथ एंगेज करने का काम किया। सबसे पहला चैलेंज तो 2021 में यूएसए से आया था। यूएसए में ट्रांजिशन हुआ था, ट्रंप राष्ट्रपति हट गए थे और बाइडन राष्ट्रपति बने थे।
तो विभिन्न देशों के जो लीडर्स थे वो चिंतित थे कि अब यूएसए की फॉरेन पॉलिसी में किस प्रकार से बदलाव आएगा, लेकिन इंडिया ने बहुत ज़्यादा जल्दी अच्छे ढंग से इवन यूएसए के नए राष्ट्रपति से एंगेज किया बढ़िया ढंग से। क्वाड की एक मीटिंग ऑर्गेनाइज हुई, बहुत ही जल्द बाइडन के राष्ट्रपति बनने के बाद उसमें प्रधानमंत्री मोदी ने हिस्सा लिया। इसके अलावा और भी काफ़ी सारे इश्यूज पर बाइडन और मोदी की चर्चा हुई। फिर नेक्स्ट बड़ा चैलेंज आया चाइना से। ये चाइना वाला चैलेंज तो देखो पहले से ही है, 2020 से चला आ रहा है, बॉर्डर पर टेंशन्स हैं। चाइना के साथ डिप्लोमेटिकली इंडिया ने एंगेज किया बहुत ज़्यादा इंटेंसिटी के साथ, मिलिट्रीली एंगेज किया, लेकिन बावजूद इसके देखो कुछ जगहों पर डिसएंगेजमेंट अभी भी नहीं हुआ है, यानी कुछ जगहों पर चाइना की जो फोर्सेज हैं अभी भी एलएसी पर आगे हैं। इंडिया कोशिश कर रहा है चाइना की फोर्सेज पीछे जाएं, लेकिन ये मुमकिन नहीं हो पा रहा है फिलहाल की सिचुएशन को देखते हुए। कुछ एक्सपर्ट्स ये बोल रहे हैं जब चाइना के राष्ट्रपति की अगली टर्म शुरुआत होगी ना प्रेसिडेंट के तौर पर, तब जाके चाइना के राष्ट्रपति तो जो हैं वो कुछ ऐसे स्टेप्स ले सकते हैं जिससे पीस इस्टेब्लिश हो बॉर्डर पर, क्योंकि अभी वो चाइना की जनता के सामने कमजोर नहीं दिख सकते हैं। इसलिए जब तक उनकी अगली टर्म स्टार्ट नहीं होती है तब तक शायद बॉर्डर पर डिस्प्यूट का, यानी जो दोनों देशों की फोर्सेस आमने सामने हैं, इसका कोई सॉल्यूशन तब तक नहीं निकल।